का बना लेता हूँ उसके और बच गया भाई। ये कैसा हिरण है भाई? हिरण है लोहे का बना है कि लकड़ी का बना है कि पत्थर का बना है, मुझे कुछ आइडिया नहीं है। तो स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Ranch simulator के ब्रांड न्यू एपिसोड में गाइज। और पिछले एपिसोड में भाई हमने अपने Ranch में बनाया था ये पिगी के लिए बार्न हाउस और उधर ग्रैनरी वगैरह बना दिए थे। और उसके बाद अपन बनाया था भाई ऑयल की फैक्ट्री। और ऑयल के फैक्ट्री बनाने के बाद भाई वहाँ से करीबन चार से पाँच बैरल ऑयल मैं बेच चुका हूँ। जिसके बाद फाइनली अपना क्या हुआ था, सबसे पहले अपन बैंक का जितना भी सारा अपना लोन था वो चुका चुके हैं। उसके बाद अपने पास है ओनली छः सौ डॉलर। तो आज मैं क्या सोच रहा था भाई कि अपने को पिगी भी खरीद के लाना है अपने जो पिगी के बार्न हाउस है उसके लिए। लेकिन भाई इसमें ट्विस्ट ये है भाई कि पिगी आते हैं भाई तीन सौ डॉलर के और अपने पास है सिर्फ और सिर्फ छः सौ डॉलर। तो सिर्फ दो पिगी खरीद के लाने का कोई सेंस नहीं बनता। तो मैं क्या सोच रहा हूँ गाइस, चलो अपना जो चिकन है उसका कंडीशन देख लेते हैं। सबसे पहले सबसे पहले अपन जो चिकन का बिजनेस है ना उसको स्टार्ट करते हैं, उसके बाद ये पिगी का बिजनेस स्टार्ट करते हैं। तो पिछले एपिसोड में भाई मतलब पिछले दो तीन एपिसोड में मैंने दो चिकन खरीद के लाया था और ये जो अपना पुराना वाला झोपड़ी है ना भाई यहाँ रख दिया था। तो चलो अंदर जाके देखता हूँ। तो ये रहा उनका कंडीशन। कहने का मतलब चिकन एक्चुअल में चिकन बन गया है भाई। पहले वो लिव इन थे, अभी मर चुके हैं। और देखो एक अंडा भी दिया था ये भाई। तो चलो सबसे पहले मैं क्या सोच रहा हूँ, सीधा अंडे का बिजनेस अपन स्टार्ट करेंगे। तो ये अंडा यहाँ अपने दादाजी के लेटर के जस्ट साइड में रख देता हूँ। और देखो इनको मैंने खाना वगैरह भी दिया था और ये पानी वगैरह भी दिया था, उसके बाद भी ये सारे चिकन मर चुके हैं। तो चलो सबसे पहले अपन क्या करते हैं, ये बास्केट वगैरह यहाँ से लेकर चलते हैं। और देखो ये रहा अपना जो छोटा Chicken Coop है वो। तो मैं क्या सोच रहा हूँ गाइस कि अपन ये छोटे Chicken Coop में सारे चिकन्स को नहीं रखते, मुर्गियों के लिए अपन अलग से Chicken Coop बनाते हैं। तो चलो सीधा अपन बनाने स्टार्ट करते। तो ये रहा प्रीमियम Chicken Coop भाई, इसके लिए चाहिए अपने को 65 मेटल्स, 50 वुडन प्लैंक्स और 25 मेटल। भाई अपने पास मेटल खरीदने को वैसे ही पैसा नहीं है और ये प्री एक्सपेंसिव के लिए भाई इसके लिए तो 52 चाहिए। तो मैं क्या सोच रहा हूँ गाइस कि ये मीडियम Chicken Coop के लिए अपने को ज़्यादा रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ती, तो फटाफट से अपन इसको जस्ट यहाँ बनाने स्टार्ट करते। तो चलो सबसे पहले अपन यहाँ डिज़ाइन बनाने स्टार्ट करते हैं। मैं सीधा, मैं क्या सोच रहा हूँ, सीधा यहाँ से थोड़ा करूँ क्या, तो चलो यहाँ से अपन करते हैं जो अपना Chicken Coop है उसका डिज़ाइन बनाने। लेकिन दो मिनट भाई, सबसे पहले अपना जो ग्रैनरी है उसका एरिया चेक कर लेते हैं। तो चलो यहाँ तक तो ठीक है, अ, तो इसको हटा देते हैं, इसको भी हटा देते हैं और इसको भी हटा देते हैं। मैं क्या सोच रहा हूँ, यहाँ से यहाँ लेफ्ट से सीधा राइट तक अपन बनाने वाले हैं Chicken Coop. तो चलो यहाँ तक है अपना एरिया, यहाँ एक हो गया। मैं सोच रहा हूँ कम से कम तीन Chicken Coop बनाऊँ, जिससे अपना जो Chicken Coop है और जो चिकन वाला बिज़नेस है भाई वो जल्दी से जल्दी अपन ग्रो कर पाए और अपने पास काफ़ी सारा पैसा हो पाए। तो देखो फाइनली ये रहा अपना Chicken Coop और इसके लिए चाहिए भाई अपने को ट्वेंटी ट्वेंटी वुड और सेवन सेवन मेटल्स। तो मेटल तो अपने पास नहीं है, अपने को मेटल वगैरह ख़रीदना पड़ेगा। तो चलो वुडन अपने पास हो जाएंगे। तो सबसे पहले क्या करता हूँ, ये इधर के जितने भी सारे दो चार पेड़ दिख रहे हैं ना, सारे पेड़ को मैं काट के इनके वुडन प्लैंक बना देता हूँ जल्दी से जल्दी, ताकि अपना जो Chicken Coop का डिज़ाइन है भाई उसको कंप्लीट कर पाए। और मैं अभी ख़रीदने के लिए नहीं जाना चाहता क्योंकि भाई मेरे पास वैसे ही पैसे की कमी है। लकड़ी से वुडन प्लैंक बनाएंगे, जैसे पैसे आएगा भाई अपन काफ़ी सारे वुडन प्लैंक तो वैसे ही ख़रीद के ला लेंगे। तो चलो भाई जितने भी सारे वुडन प्लैंक की अपने को ज़रूरत थी पूरा वुडन प्लैंक अपन बना चुके हैं लकड़ियाँ काट के। तो चलो फटाफट ये अब क्या करते हैं, ये सारे वुडन प्लैंक को लगा देते हैं अपने Chicken Coop के डिज़ाइन में और फाइनली अपना जो Chicken Coop का डिज़ाइन है भाई वो बन के रेडी हो जाएगा। तो देखो इतना वुडन प्लैंक मुझे ऐसा लग रहा है पर्याप्त होना चाहिए। वैसे अंदर में भाई मेरे को फूड और वाटर बाउल भी बनाना पड़ेगा। तो चलो भाई इसमें चाहिए बीस बीस वुडन प्लैंक और सात मेटल। तो चलो सबसे पहले अपन क्या करते हैं, सबसे पहले अपन चले जाते हैं हार्डवेयर स्टोर मेटल ख़रीदने के लिए। तो भाई अभी अपने पास है छः सौ डॉलर। तो मैं क्या सोच रहा हूँ ना, सीधा अपने ऑयल फैक्ट्री में भी एक बार विज़िट करके आते हैं, वहाँ कुछ ऑयल वगैरह इकट्ठे हुए कि नहीं हुए। अगर दो चार लीटर और ज़्यादा भी ऑयल हो जाएंगे ना भाई तो वहाँ से अरे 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 क्या हो रहा है भाई। तो चलो भाई सीधा मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले फैक्ट्री चले जाता हूँ अपना ऑयल फैक्ट्री, और ऑयल फैक्ट्री में जाके देखते हैं कि कितना लीटर ऑयल अपने पास जमा हुआ है। और अगर चालीस पचास लीटर होगा ना जो ऑयल वगैरह तो करीबन चार से पाँच सौ डॉलर मिल जाएगा आराम से। तो चलो फटाफट सबसे पहले अपन अपने ऑयल में चले जाते हैं और वहाँ चल के देखते हैं कि अपने को थोड़ा बहुत पैसा और अपन कमा पाएंगे कि नहीं कमा पाएंगे। तो ये रहा अपना ऑयल फैक्ट्री। गाइस मुझे ऐसा लग रहा है भाई कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है इसमें, क्योंकि जब पिछले बार मैं आया था ना तो करीबन अस्सी या ऐसी कुछ टाइप का दिखा रहा था। तो चलो इसमें ट्रांसफ़र करके, अच्छा बावन लीटर है भाई, इसमें भी वो है, मतलब एक सौ दो लीटर था। तो चलो इसके ये वाले जो अपना ऑयल का बैरल है ना इसको भी लेकर चलते हैं सीधा यहाँ और अपने जनरल स्टोर में ही बेच देते हैं। हार्डवेयर स्टोर में कौन इतना घूम फिर के जाए, और वहाँ भी उतना ही प्राइस मिलेगा और यहाँ भी इतना ही प्राइस मिलेगा। तो चलो अपन यहाँ सीधा सेल में चल के देखो पाँच सौ डॉलर का बिक रहा है अपना ऑयल का बैरल है वो, कहने का मतलब बैरल के अंदर ऑयल है वो। तो चलो सीधा गाड़ी को लेकर, और उसमें बावन लीटर ऑयल और है भाई, तो बावन लीटर ऑयल को भी अपन जल्दी से ये बैरल में इकट्ठे करके ला लेंगे और उसको भी बेच देंगे। तो गाइज़ अपने पास टोटल हो चुके हैं सोलह सौ डॉलर, जिससे अपन काफ़ी ज़्यादा अपना Ranch का कारोबार भी संभाल सकते। तो ये रहा यहाँ से दो लीटर इसमें और दिखा रहा है, तो चलो इसमें देखते हैं। तो मुझे ऐसा लग रहा है भाई कम से कम दो सौ से तीन सौ लीटर ऑयल प्रोड्यूस हो गया था जो हमारा ऑयल फैक्ट्री। भाई अगर ये इसी स्पीड से ऑयल प्रोड्यूस करता रहा ना गाइस तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हो जाएगा। मुझे ऐसा लग रहा है कि दो तीन अगर अपन और ऑयल फैक्ट्री वगैरह बना पाते ना तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होता, लेकिन अपने को सिर्फ एक ही ऑयल फैक्ट्री का जगह दिखा है, तो इसमें भी अपन सेल कर देते हैं। फाइनली अपने पास हो चुके हैं इक्कीस सौ डॉलर। बैरल को सीधा यहाँ भरने के लिए छोड़ देते और अपन चलते गाइस सीधा मेटल ख़रीदने के लिए हार्डवेयर स्टोर। तो इसको सबसे पहले मैं कंप्लीट कर देता हूँ, यहाँ ऐसे भर के रख देता हूँ। और मेटल ख़रीदने के बाद भाई अपने को कम से कम तीन चार बैरल अपन और ख़रीद लेंगे, जिससे जल्दी से जल्दी अपना जो ऑयल को बेचने का काम है अपन कर पाएँ। वैसे अभी अपने पास सिर्फ एक बैरल है भाई, तो एक बैरल को ले जाओ फिर उसको बेचने के लिए ले जाओ, काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो जाता है भाई। तो चलो सीधा यहाँ है, अरे अरे रुक जा रुक जा भाई महोदय। और गैस स्टेशन से ऐसी ख़रीद के लाना पड़ेगा अपने को ऑयल, कहने का मतलब पूरे जेरी कैन में भर के लाना पड़ेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा भाई। तो अपने को चाहिए करीबन सात इक्कीस बीस मेटल, तीस मेटल ख़रीद लेते हैं अपन। तीन सौ का आ रहा है अपना मेटल। और लग्जरी टेबल शॉ भी अपने को ख़रीदना है, जिससे अपने को ठीक ठाक जल्दी फास्ट से फास्ट काम कर सके अपने Ranch में। और मेरे को क्या ख़रीदना था, एक जेरी कैन भी ख़रीदना था। और देखते हैं इधर क्या मिलेगा भाई मेरे को। जेरी कैन, ये रहा अपना जेरी कैन. तो फाइनली गाइस अपना टोटल आठ सौ पच्चीस डॉलर का बिल बना है। तो चलो फाइनली अपन ख़रीद चुके जितने भी सारे सामान अपने को ज़रूरत थी। और ये मेटल है, तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि जेरी कैन में फ्यूल है कि नहीं, तो सबसे पहले अपने जो, जो ये वाली गाड़ी में ना भाई, इसको मैं फ्यूल डला के लाता हूँ। मैं बिल्कुल रिस्क नहीं लेना चाहता और बिल्कुल उम्मीद है मेरे को कि बस भाई किसी ना तरीके से, अरे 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 भाई, तो गाइस किसी ना किसी तरीके से बस ये गैस स्टेशन तक चले जाए, बाकी मेरे को ज़्यादा उम्मीद तो नहीं है ये वाले गाड़ी से। बस अरे अरे गैस स्टेशन तो अलग जगह है भाई, अपन अलग जगह जा रहे हैं, क्या करूँ मेरे को बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा है। चला जा चला जा चला जा चला जा चला जा। फाइनली गाइस तो अपन आ चुके हैं गैस स्टेशन। सबसे पहले ना मैं अपने गाड़ी में फ्यूल भर लेता हूँ फटाफट, उसके बाद अपने जेरी कैन में भी फ्यूल भर लेता हूँ। और एक जेरी कैन भाई मैं अपने Ranch में रखने वाला हूँ, तो एक जेरी कैन को पूरी तरीके से अपने फैक्ट्री में रखने वाला हूँ, क्योंकि अपने फैक्ट्री में भी काफ़ी ज़्यादा अपने के फ्यूल की ज़रूरत पड़ती है। तो एक ही जेरी कैन से काम करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो चलो फाइनली अपना गाड़ी में फ्यूल भर चुका है, ये जेरी कैन भी बस ऑलमोस्ट होने वाला है। फाइनली इसमें भी अपन फ्यूल वगैरह भर चुके। तो इसको सीधा मैं लेकर चलता हूँ अपने ऑयल फैक्ट्री में। ऑयल फैक्ट्री में पूरा उनके मोटर में ऑयल डाल देंगे और, और उसके बाद जो ऑयल फैक्ट्री का जो खाली वाला अपना जेरी कैन है ना, उसको ला के एक बार फिर से गैस स्टेशन में गैस भरा लेंगे, फिर उसको अपने Ranch पे छोड़ देंगे, जैसे अपना जो टेबल सॉ वगैरह हो गया ना उसके लिए। तो चलो यहाँ मैं छोड़ दिया हूँ सीधा। अब सीधा अपन चलते गाइस हार्डवेयर स्टोर, और हार्डवेयर स्टोर में चल के अपन मेटल जो खरीदे हैं ना भाई, उसको सबसे पहले अपने Ranch में लेकर चलते हैं, क्योंकि हमारे जो Chicken Coop का काम है भाई वो आधा अधूरा पड़ा है। तो सबसे पहले मैं Chicken Coop का बना लेता हूँ, उसके और बच गया भाई। ये कैसा हिरण है भाई, हिरण है लोहे का बना है कि लकड़ी का बना है कि पत्थर का बना है, मुझे कुछ आइडिया नहीं है। चलो इससे पहले कि भालू आए, जल्दी से जल्दी अपना जो मेटल वगैरह है इसको लेकर चलते हैं अपने Ranch में। अपन एक बैरल और ख़रीद लेते क्या? तो चलो Guys सीधा अंदर जाके एक बैरल और ख़रीद लेते हैं। वैसे अपने पास पैसे की अभी कमी नहीं है, सत्रह सौ डॉलर के आसपास है, तो परफेक्ट अपना ठीक ठाक हो जाएगा, उसका टेंशन नहीं है। तो एक बैरल अपने को और ख़रीदना है, ये रहा एक बैरल फाइनली। अब ये सारे बैरल को सीधा अपने ऑयल फैक्ट्री में छोड़ देंगे, उसके बाद सीधा अपन चले जाएंगे अपने Ranch में। तो चलो ये को यहाँ रख देता हूँ, इसको भी यहाँ रख देता हूँ और इसको भी फाइनली यहाँ रख देता हूँ। चलो भाई सीधा मैं चलता हूँ अपने Ranch में, और Ranch में चल के सीधा जो अपना Chicken Coop का डिज़ाइन है भाई उसको कंप्लीट करते हैं फटाफट से। उसके बाद अपन आ जाएंगे जनरल स्टोर काफ़ी सारे मुर्गियाँ खरीदने के लिए, और मुझे उम्मीद है कि करीबन ठीक ठाक तो अपन मुर्गियाँ वगैरह ख़रीद लेंगे। उसके बाद उसका भाई मेरे को ये देखना पड़ेगा Guys कि उसका जो वाटर बाउल और जो फूड बाउल है उसके लिए अपने को क्या करना पड़ेगा। और इधर तो, तो चलो Guys फाइनली आ चुके हैं अपन अपने Ranch में, और ये रहा अपना Chicken Coop. अरे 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 रुक जा भाई, रुक जा रुक जा रुक जा। तो चलो जितने भी सारे मेटल्स हैं ना अपने Chicken Coop में लगा देते। इसमें है, इसमें तीन है, और ये सेंटर मेटल भी लगेगा। चलो इसमें लगा चुके, इसमें छः, बस एक मेटल की अपने को और ज़रूरत पड़ने वाली। तो चलो फिर इसके बाद अपना Chicken Coop का डिज़ाइन है वो बन कर रेडी हो जाएगा। तो बाकी का मेटल मैं क्या करता हूँ सीधा इसमें लगा देता हूँ। और मेरा पिगी मतलब जो दो पिगी खरीद के लाया था भाई वो ठीक ठाक है, मुझे ऐसा लगा भग गए। तो चलो जल्दी से फटाफट से अपना Chicken Coop के डिज़ाइन को बना लेते हैं भाई, कंप्लीट कर लेते हैं। और इसमें बीस वुडन प्लैंक की ज़रूरत है, इसमें भी लगा देते जल्दी से जल्दी वुडन प्लैंक। और फिर जो अपना तीसरा वाला Chicken Coop है उसको भी बना के रेडी कर देंगे। तो अरे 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 आ जा। तो फाइनली, और इसके लिए अपने को पेंट वगैरह भी ख़रीदना पड़ेगा भाई, तो जल्दी से जल्दी अपन हार्डवेयर स्टोर जाना पड़ेगा फिर से एक बार। वैसे जब मैं पिछले बार गया था भाई तो मेरे को ध्यान ही नहीं आया कि भाई इसमें पेंट वगैरह भी करना पड़ेगा ताकि थोड़ा बहुत ठीक दिखे। तो ये रहा अपना Chicken Coop, पूरा ओपन कर लेते और इसमें सबसे पहले मैं फूड और वाटर बाउल बना देता हूँ। तो चलो भाई अभी तो शाम होने वाली, तो सबसे पहले अपन क्या करते हैं, ये बाकी का जैसे मुर्गी वगैरह है ना उसको कल सुबह लेने के लिए जाएंगे, लेकिन उससे पहले अपन जल्दी से जल्दी सो जाते हैं। तो फाइनली Guys सुबह हो चुकी है भाई, और चलो सबसे पहले आप चले जाते हैं हार्डवेयर स्टोर, और हार्डवेयर स्टोर में चल के भाई अपने Chicken Coop के लिए थोड़ा पेंट और मेटल वगैरह लेकर आते हैं सीधा। उसके बाद सीधा अपन चले जाएंगे जनरल स्टोर में काफ़ी सारे चिकन्स वगैरह ख़रीदने के लिए।
तो चलो फटाफट से सीधा चलते हैं। और ये आसपास का भाई मतलब ये हिरन वगैरह, तो जब तक मैं इसको नहीं मारूंगा ना भाई मेरे को सुकून नहीं मिलने वाला, क्योंकि सामने सामने में आ जाता है, कभी कार के बीच में आके भाई पूरे गाड़ी को पलटा देता है, कभी कुछ और। तो चलो यहाँ से अपन शॉर्टकट लेकर चलते हैं हार्डवेयर स्टोर। तो चलो अंदर जाके मैं ख़रीद लेता हूँ अपने लिए सिर्फ मेटल। यहाँ से मेरे को चाहिए भाई, उसके लिए करीबन सत्तर के आसपास मेटल चाहिए था। तो ये रहा मेटल, और बीस मेटल यहाँ से ख़रीद, तीस मेटल अपन ख़रीद लेते तो टोटल आठ सौ डॉलर का हो चुका है ये। तो अब अपने पास फाइनली बचा है भाई छः सौ डॉलर। तो छः सौ डॉलर में अपने को पेंट वगैरह ख़रीदना है कि और क्या ख़रीदना है, तो यहाँ से मैं पेंट वगैरह भी ख़रीद लेता हूँ, क्योंकि भाई अभी अपने को पैसे की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि भाई अपना जो जो अपना ऑयल फैक्ट्री है उसमें भर भर के ऑयल आ रहा है। और अपन थोड़ा बहुत ये वाला कलर करे क्या अपना जो, तो चलो अपन क्या करते हैं सीधा रेड कलर कर देते हैं जो अपना Chicken Coop है उसको। तो चलो इसको मैं क्या करता हूँ, दो इसको दो से तीन पीस मैं बाय कर लेता हूँ, तो तीन अपने पास हो चुके और अपन बाय कर लेते हैं। मेरा कहने का मतलब कि बिल्कुल भी कम नहीं पड़ना चाहिए जो अपने Chicken Coop के लिए पेंट वगैरह है। और मुझे उम्मीद है कि ये वाला पेंट ठीक दिखेगा मेरे Chicken Coop में। तो चलो अपने सीधा मैं क्या करता हूँ, सीधा इस और गाड़ी को ही अंदर ला लेता हूँ, और गाड़ी में ही अंदर में पूरा सारे पेंट वगैरह को मैं पूरा अच्छे से डाल दूंगा। लेकिन उससे पहले ये मेटल को भी मैं गाड़ी के अंदर पूरा जमा देता हूँ अच्छे से। ये रहा मेटल, मेरे को ऐसे किनारे में जमाना है ताकि भाई ठीक ठाक रहे। तो चलो मेटल को तो अपन उठा चुके, सीधा अंदर जाके पेंट वगैरह को भी अपन लेकर चलते ही यहाँ से। तो चलो फाइनली अपन ला चुके सीधा पेंट और मेटल वगैरह ख़रीद के। तो मेटल को अपन लगाने वाले जो अपना विंड मिल का डिज़ाइन है उसमें, और जितने भी सारे पेंट वगैरह है ना उसको सीधा अपन Chicken Coop में लगाने वाले। तो यहाँ रखता हूँ मैं गाड़ी। तो चलो अपना जो मेटल का काम है उसको फटाफट से लगाते हैं अपना जो Chicken Coop है उसमें। तो मुझे ऐसा लग रहा है मैं एक्स्ट्रा मेटल ख़रीद दिया तो कोई दिक्कत नहीं, काम आएगा ही अपने Ranch में। आए दिन कुछ ना कुछ अपन बनाते रहते तो अपने को मेटल की ज़रूरत पड़ते रहती है। तो चलो फटाफट ये सारे Chicken Coop में ना मैं क्या करता हूँ पूरा कलर कर देता हूँ जल्दी से जल्दी। ये ये हो गया कलर, और ये भी हो गया कलर, इसको भी ठीक ठाक कलर अपन कर चुके हैं बढ़िया से। और ऊपर वाइट है क्या, ऊपर मेरे को वाइट करना था वैसे तो करने के लिए। तो भाई इतना सारा पेन खरीदने का अपने को कोई मतलब नहीं हुआ। मुझे ऐसा लगा था भाई कि ठीक ठाक पेंट की ज़रूरत अपने को लगेगी तो मैं ठीक ठाक ख़रीद लिया था। तो चलो भाई सीधा अपन चलते हैं अब मुर्गियाँ ख़रीदने के लिए अपने Chicken Coop के लिए, और जो अपना चिकन का बिज़नेस है भाई उसको स्टार्ट करेंगे जल्दी से जल्दी। तो फाइनली इतने मेहनत के बाद भाई अपन आ चुके हैं चिकन खरीदने। अपने को एक रूस्टर चाहिए और कम से कम चार पीस चिकन खरीद लेता हूँ, आठ पीस खरीद लेता हूँ मैं। चलो चिकन छः सौ डॉलर का छः और मैं ख़रीद ही लेता हूँ चिकन अपने को, और रूस्टर चाहिए।
दो तीन Chicken Coop है ना, तो अपने को दो रूस्टर चाहिए। अरे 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 अपन और कम से कम इधर चिकन खरीद लेते, पाँच चिकन। काफ़ी सारा चिकन अपन खरीद चुके हैं। तो अपन इतना सारा चिकन वगैरह खरीद चुके हैं भाई। ये सारे चिकन को अब पूरा अपने गाड़ी में एक एक करके पूरा लोड कर देते हैं। उसके बाद सीधा अपन चले जाएंगे अपने Ranch में। और ये रूस्टर को भी मेरे को चाहिए, रूस्टर। तो भाई सिर्फ अपने ये छोटे वाले यूटीवी में सिर्फ इतने सारे ही आए। तो सबसे पहले मैं रूस्टर को पहुंचा देता हूं, क्योंकि रूस्टर है भाई काफ़ी ज़्यादा महंगा है। अगर उनको कुछ हो गया ना तो अपना साढ़े सात सौ डॉलर सीधा पानी में चला जाएगा। तो चलो फटाफट से ये सारे रूस्टर को लेकर चलता हूँ अपने Chicken Coop में। उसके बाद और जो बाकी के मुर्गियाँ हैं ना भाई, उनको लेने के लिए फिर से आ जाऊँगा एक बार, क्योंकि रूस्टर काफ़ी ज़्यादा महंगे हैं और मैं बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहता भाई। दो चार मुर्गियाँ इधर उधर चली गई चल जाएगा, लेकिन अगर अपना रूस्टर गया तो अपने को अच्छा खासा तगड़ा झटका लग जाएगा, जो कि अभी अपन अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। तो चलो जितने भी सारे रूस्टर और मुर्गियाँ वगैरह है ना, इसको यहाँ रखते हैं, इसको यहाँ, ये दूसरा रूस्टर यहाँ, और बस भाई यहाँ से उड़ के भगे मत, अगर उड़ के भग गया ना तो दिक्कत हो जाएगा अपने लिए। ये मुर्गियाँ यहाँ, इसको भी यहाँ रख देंगे एक रूस्टर के साथ। ये दूसरी मुर्गी को अपन दूसरे रूस्टर के साथ रख देंगे, दूसरी मुर्गी की ये दूसरे रूस्टर, और जो तीसरा वाला रूस्टर है ना उसके लिए अपन मुर्गी और लाते हैं काफ़ी सारे। तो चलो फटाफट से मैं और मुर्गियाँ ला लेता हूँ जल्दी से जल्दी। तो चलो भाई अपन ला चुके काफ़ी सारे मुर्गी। तो ये मुर्गी को यहाँ रखते हैं, दूसरा मुर्गी ये वाले मुर्गे के पास, और ये तीसरा मुर्गी भाई ये वाले मुर्गे के पास, और इधर के दो चार मुर्गी और अपन पूरा फटाफट से रख देते हैं ये मुर्गे के पास। और मुझे उम्मीद है भाई कि अब जो अपना जो चिकन का बिज़नेस है भाई वो ठीक ठाक तरीके से चलने वाला है। तो चलो ये सारे मुर्गी को यहाँ फटाफट से रख देते हैं, यहाँ भी अपन सेंटर में रख देते हैं मुर्गी। तो चलो भाई फाइनली अपना जो Chicken Coop का काम है वो कंप्लीट हो चुका है। तो चलो आपको दिखाता हूँ ये कैसा दिख रहा है। और इसमें फूड वगैरह है, वाटर वगैरह नहीं है भाई। तो चलो पूरा अपन वाटर फिल कर देते अपने यहाँ से। तो देखो पूरा वाटर वगैरह फिल हो चुका है, अपन फूड भी अपन फिल कर दी कर ही देते हैं। तो अब चल के देखते हैं इसमें वाटर आया कि नहीं। दे, देखो वाटर वगैरह फूड वगैरह पूरा अच्छे तरीके से आ चुका है। अब रूस्टर भी आ चुका है। तो चलो फटाफट से ये रहा अपना जो आज का काम था वो। तो चलो इसको बंद कर देते हैं जितने भी सारे इसके ऊपर टॉप में हैं। तो मैं नहीं चाहता भाई कि मेरे इतने मेहनत से लाए हुए मुर्गे मुर्गियाँ उड़ जाए और अपन सिर्फ हाथ पे हाथ धर के बैठे रह जाएं। तो चलो भाई आज की इस वीडियो में बस इतना ही गाइज। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर दिया करो, और भाई वीडियो को पूरा देखा करो भाई, जिससे हमारा भी वॉच टाइम इंक्रीज़ होगा और हमारा भी चैनल थोड़ा बहुत ग्रो करेगा भाई। वैसे तो आप लोग जो बोल रहे हो उसका अपन जल्दी से जल्दी gameplay आने वाले हैं, अपन माइनक्राफ्ट भी खेलने वाले हैं, अपन संकन लैंड भी खेलने वाले हैं, और अदर जो भी gameplay नया नया जो भी आएगा ना भाई अपन नया नया भी एक्सपीरियंस करने वाले हैं। फटाफट से मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।